स्वागत है दोस्तों आप सबका एक और न्यू वीडियो के अंदर और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार स्टेट को लेकर। तो जिसको लेकर हमारे सामने एक आर्टिकल है, तो जिसमें बताया गया है कि नेशनल हाईवे बनाने में क्यों पिछड़ गया है बिहार, देश की हिस्सेदारी में भी कमी है, तो इसके पीछे की असली वजह क्या है, तो उसी को लेकर हमारे सामने एक आर्टिकल है। तो चलिए जान लेते हैं क्या कुछ बताया गया है हमारे इस आर्टिकल में। तो बिहार का केंद्र सरकार की ओर से आई आम बजट 2024 में पूरा ध्यान रखा गया है, जिसमें बिहार को सबसे बड़ी सौगात एक्सप्रेसवे की दी गई है। हालांकि इसके बाद भी हाईवे बनाने की रेस में बिहार काफ़ी पिछड़ा हुआ है। इसके पीछे एक दो नहीं बल्कि कई कारण हैं। तो चलिए जान लेते हैं हमारे इन्हीं कारणों को, क्या कुछ बताया गया है कि आखिर हमारा बिहार क्यों पिछड़ गया है एक्सप्रेसवे और हाईवे बनाने में। तो बिहार में नेशनल हाईवे की कुल लंबाई 6132 किलोमीटर के करीब है और देश में नेशनल हाईवे की कुल लंबाई डेढ़ लाख किलोमीटर के पास है। 2005 में नेशनल हाईवे में बिहार की हिस्सेदारी 5.4 फीसदी थी, लेकिन अब यह घटकर 4.4 परसेंट ही रह गई है। पिछले 20 वर्षों में हिस्सेदारी बढ़ने की जगह घटती नजर आ रही है। इसका बड़ा कारण एनएच की कई परियोजनाएं पूरी न होना है और केंद्र से जो राशि मिल रही है वह भी खर्च नहीं हो पा रही है। नेशनल हाईवे यानी एनएच के मामले में पूरे देश में महाराष्ट्र नंबर एक पर है। महाराष्ट्र में अट्ठारह हज़ार चार सौ सतहत्तर किलोमीटर नेशनल हाईवे हैं। देश में महाराष्ट्र की हिस्सेदारी तेरह प्रतिशत से अधिक है। दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश है, जहां बारह हज़ार एक सौ इकतालीस किलोमीटर नेशनल हाईवे है और यूपी की हिस्सेदारी एट पॉइंट एटी सिक्स फीसदी के करीब है। तो इसी प्रकार अलग अलग स्टेट हैं जो यहाँ पर बताए गए हैं और एक लिस्ट में भी हमें यह दिखाया गया है नेशनल हाईवे में देश के टॉप राज्य, तो पहले पे महाराष्ट्र है, दूसरे पर उत्तर प्रदेश है, तीसरे पर राजस्थान, चौथे पर मध्य प्रदेश, फिर आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, गुजरात और फिर सब में लास्ट में है बिहार। तो बिहार की जो लेंथ दिखाई गई है हाईवे की किलोमीटर में 6132 किलोमीटर की लेंथ है हाईवे की कुल बिहार के अंदर। तो बिहार में 2005 में नेशनल हाईवे की हिस्सेदारी देश स्तर पर 5.4 परसेंट के करीब थी, लेकिन अभी अगर कट 4.4 परसेंट के करीब रह गई है। तो ऐसा नहीं है कि बिहार में पिछले 19-20 सालों में नेशनल हाईवे का निर्माण नहीं हुआ, बल्कि नेशनल हाईवे 2005 के मुकाबले दो गुने से भी अधिक हो गए हैं, लेकिन देश में जिस पैमाने पर नेशनल हाईवे का निर्माण हुआ है उसमें बिहार पीछे रह गया। तो, तो एक बड़ी वजह यह भी है कि नेशनल हाईवे के लिए जो राशि बिहार को मिलती है वह पूरी तरह से खर्च नहीं हो पाती। दूसरे दूसरा, वर्षों पहले बिहार के लिए कई योजना सैंक्शन हो गई, लेकिन उसमें राशि केंद्र सरकार ने नहीं दी, जिस कारण भी एनएच का निर्माण प्रभावित हुआ है। ऐसे में एनएचआई के अधिकारी के अनुसार बिहार में एनएच के कई बड़े प्रोजेक्ट चल रहे हैं और आने वाले दिनों में प्रदेश की हिस्सेदारी भी राष्ट्रीय स्तर पर काफ़ी बढ़ जाएगी। तो नेशनल हाईवे जैसी सड़कें किसी भी प्रदेश के लिए विकास का इंजन मानी जाती हैं। इसमें आगमन के साथ साथ व्यापार को भी बढ़ावा मिलता है। राज्य के अंदर कनेक्टिविटी तो बढ़ती है, देश स्तर पर भी कनेक्टिविटी में काफ़ी इजाफा देखने को मिलता है, जिससे व्यापार में बढ़ोतरी होती है। और बिहार को विकसित बनाने के लिए एनएच यानी कि नेशनल हाईवे निर्माण की रफ्तार को जल्द ही तेज करना बहुत ज़रूरी है। तो बिहार में 300 किलोमीटर के करीब ऐसी सड़कों का निर्माण होना है जिस पर मंजूरी पहले ही मिल चुकी है, लेकिन राशि के अभाव में इस पर काम आगे नहीं बढ़ रहा। जो जानकारी मिली है उसके अनुसार तेईस हज़ार करोड़ इस पर खर्च होगा। इसमें Darbhanga bypass, Sitamarhi, Kharka, Basant, Rajgir elevated road के अलावा Naubatpur, Hariharganj, Supaul bypass, Samastipur bypass, Dumra bypass, Barbigha, Jumai, Jamui, Katoriya इत्यादि हैं। आप लोग देख लीजिएगा, जिसको मिलाकर इन सब के निर्माण के लिए सत्रह हज़ार करोड़ रुपए मिले हैं। इसमें इसमें हर साल बड़ी राशि खर्च हो पाई है। यहाँ आंकड़ों से समझाया जा सकता है। तो 2015-16 में 826 करोड़ रुपए मिले थे और जिसमें से खर्च किए गए 767 करोड़ रुपए खर्च किए गए। और इसी प्रकार यहाँ पे एक लिस्ट दिखाई गई है, आप सब लोग देख लीजिएगा। तो 2023 और 24 का जो आंकड़ा है उसमें दो हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ रुपए मिले हैं बिहार को रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, लेकिन उसमें से जो खर्च किए गए हैं वो खर्च किए गए हैं तो लगभग एक हज़ार सात सौ सत्तर करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। मतलब पूरी धनराशि खर्च नहीं हो पाई है। तो देश में नेशनल हाईवे की कुल संख्या पाँच सौ निन्यानवे है। इनमें से अधिकांश चार लेन के हैं। इनमें से कई को छः लेन या उससे अधिक लेने में अधिक लेन में तब्दील किया जा रहा है। नेशनल हाईवे एक राज्य से दूसरे राज्य को जोड़ने का एक बड़ा माध्यम है और इस पर हर दिन करोड़ों लोग यात्रा करते हैं। इसी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह कितना महत्वपूर्ण है। बिहार में पचास से अधिक नेशनल हाईवे हैं। पहले सिंगल लाइन के नेशनल हाईवे थे, लेकिन केंद्र ने लेकिन केंद्र सरकार ने उसे पूरी तरह से समाप्त करने का फैसला ले लिया है। वहीं दो लेन के हाईवे को भी केंद्र सरकार ने चार लेन या उससे अधिक लेन में कन्वर्ट करने का फैसला लिया और उस पर तेज़ी से काम चल रहा है। ऐसे में आने वाले समय में दो लेन नेशनल हाईवे भी देश में नहीं रहेगा। इसमें बिहार में भी कई नेशनल हाईवे पर काम चल रहा है। नेशनल हाईवे की चौड़ाई सड़क परिवहन और राज्य मार्ग मंत्रालय, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की ओर से क्षेत्र की स्थितियों को देखकर तय की जाती हैं। अधिकारियों के अनुसार दो लेन से आठ लेन तक नेशनल हाईवे के लिए जो ज़मीन की ज़रूरत पड़ती है वह इस प्रकार से है। तो दो लेन के लिए जो ज़मीन चाहिए वो चाहिए तीस मीटर और चार लेन के लिए चाहिए पैंतालीस मीटर, छः लेन के लिए साठ मीटर और आठ लेन के पचहत्तर मीटर चौड़ाई की ज़मीन चाहिए होती है। तो बिहार में प्रति लाख आबादी पर four point fifty four kilometre national highway है। आबादी के दृष्टिकोण से देखें तो नेशनल हाईवे का एक लाख की आबादी पर राष्ट्रीय औसत 10.2 किलोमीटर है, यानी क्षेत्रफल और आबादी के हिसाब से भी बिहार नेशनल हाईवे के मामले में राष्ट्रीय औसत से काफ़ी पीछे है। अरुणाचल प्रदेश में एक लाख की आबादी पर 1.83.5 किलोमीटर नेशनल हाईवे है। वहीं मिजोरम में एक लाख की आबादी पर 130.4 किलोमीटर और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक लाख की आबादी पर 87 किलोमीटर नेशनल हाईवे हैं। तो ऐसे में बिहार के पड़ोसी राज्य झारखंड और पश्चिम बंगाल की स्थिति कमोबेश बिहार जैसी ही है, लेकिन महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और कर्नाटक जैसे राज्यों की स्थिति काफ़ी बेहतर है। उन इन राज्यों की स्थिति भी बेहतर है जहां आबादी कम है। तो यही था दोस्तों हमारा बिहार को लेकर एक छोटा सा आर्टिकल जहां में बताया गया है कि आखिरकार क्यों बिहार अपने नेशनल हाईवे में पिछड़ गया है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो यार ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। बस इतना ही चाहूँगा आपसे। चलिए मिलता हूँ आप सबसे और किसी नेक्स्ट वीडियो में।